हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का अभिनंदन है। मैं डॉक्टर ajay kumar pandey आज आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पर बात करने आया हूं। आज हम बात कर रहे हैं मणिपुर समस्या के बारे में। आज ये समस्या संसद से लेकर सड़क तक छाई हुई है। यहां हिंसा और विद्वेष की भावना इस कदर फैल गई है कि ये न केवल मणिपुर के लिए, भारत के लिए, बल्कि पूरी दुनिया के लिए ये जो है एक बहुत ही आज चर्चा का विषय बना हुआ है। तो ये समस्या, मणिपुर की समस्या के बारे में हम लोग आज विस्तार से चर्चा करेंगे और हम लोग देखेंगे कि मणिपुर की इस समस्या का क्या कारण है, है ना, इसका क्या परिणाम है और इसका क्या निदान हो सकता है। तो विस्तार से इसके बारे में हम आपको बताएंगे। सबसे बड़ी चीज है कि मणिपुर की इस जो समस्या है इसके पीछे भौगोलिक और सामाजिक स्थिति है। इसका मुख्य कारण भौगोलिक और सामाजिक स्थिति है और अन्य जो कारण है उसके बारे में हम सबसे पहले चर्चा करेंगे। लेकिन आप मणिपुर की समस्या को तभी समझ सकते हैं जब इसके भौगोलिक और सामाजिक ताने बाने को अच्छे तरह से समझेंगे। ये मणिपुर नॉर्थ ईस्ट यानी उत्तर पूर्वी राज्यों के सात बहनों में एक जो है वो एक है, सात बहनों में से। और देखिए मणिपुर की भारत में स्थिति उत्तर पूर्वी राज्यों में एक गोल घेरा में मणिपुर है, आप इसको देख सकते हैं। मणिपुर जो है वो आप देखिए नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट में एकदम पूर्व की ओर ये जो आप देख रहे हैं ये पिंक में ये म्यांमार है, ये म्यांमार है। और म्यांमार की सीमा जो है मणिपुर के पूर्व और दक्षिण से लगती है। पूर्व और दक्षिण पूर्व से म्यांमार की सीमा ये जो है मणिपुर के साथ लगती है। मणिपुर में जो है ये मणिपुर की भौगोलिक स्थिति है और मणिपुर के जो सामाजिक स्थिति है उसको भी समझना जरूरी है। मणिपुर में मुख्य रूप से तीन समुदाय हैं। मणिपुर में ये जो बहुसंख्यक समुदाय है वो है मैतेई समुदाय और यह गैर जनजाति यानी गैर आदिवासी समुदाय है और यह मणिपुर में बहुसंख्यक है। यह मैं यह जो है मणिपुर के मैदानी क्षेत्र बहुत ही कम 10% मैदानी क्षेत्र है और ये इम्फाल घाटी कहा जाता है। इसमें इसका जो है पूरी तरह से संघनन है। ये जनंकिकीय स्थिति में ये मणिपुर के मैदानी क्षेत्र में इसका पूरा जो है विस्तार है। ये जनजाति ये ये लोग मणिपुर के मैतेई समुदाय लोग रहते हैं। ये कुकी जनजाति और नागा ये दोनों जनजाति लोग हैं और कुकी और नागा दो जनजातियों की बहुलता है, हालांकि उप जन इनकी उप शाखाएं कई हैं, ठीक है। तो ये कुकी और नागा ये इनको जनजातीय दर्जा मिला हुआ है मणिपुर में और इनकी जो ये जो ये दोनों की जनसंख्या मणिपुर में लगभग 40 परसेंट के करीब है। तो ये 53 परसेंट के लगभग है, है ना, इनकी जनसंख्या 53 परसेंट के लगभग है, ये 40 परसेंट के लगभग है, है ना। ये जो लोग हैं वो मुख्य रूप से हिंदू हैं, ये जो मैतेई हैं मुख्य रूप से हिंदू हैं, जबकि कुकी और नागा मुख्य रूप से ये लोग जो है ईसाई ईसाई समुदाय से। इनकी जो ए, ये समुदाय या इनकी सामाजिक और भौगोलिक स्थिति को अगर एक साथ करके देखें तो और ज्यादा इस समस्या को आप समझ सकते हैं। ये देखिए इनकी भौगोलिक और स्थिति, ये इम्फाल बेसिन है और मणिपुर के चारों तरफ पर्वत है, यानी कि पहाड़ियों से घिरा हुआ है चारों तरफ। बीच में यही एक जो क्षेत्र है, ये वाला जो बीच में क्षेत्र है, यही केवल मैदानी क्षेत्र है। ये ये सरोवरीय मैदान है। भारत में दो सरोवरीय मैदान है, एक कश्मीर घाटी और दूसरा इम्फाल घाटी, ठीक है, या इम्फाल बेसिन के नाम से भी इसको जाना जाता है। यही इम्फाल बेसिन में जो है वो मैतेई समुदाय का यहां पर जनघनत्व सबसे ज्यादा है, मैतेई समुदाय यहां सबसे ज्यादा निवास करती है। जबकि ये ब्लू वाला जो देख रहे हैं ये पर्वतीय क्षेत्र है और यहां नागा और कुकी रहते हैं। ये पूरे मणिपुर का क्षेत्रफल का केवल 10 परसेंट है, जबकि ये 90 परसेंट है। तो जो मैतेई समुदाय के लोग हैं, है ना, ये 10 परसेंट क्षेत्र में रहते हैं, जबकि नागा और कुकी 90 परसेंट क्षेत्र में, अर्थात 90 परसेंट क्षेत्र में 40 परसेंट लोग रहते हैं, जबकि 10 परसेंट क्षेत्र में 53 परसेंट प्लस और ये जो आए हुए लोग यहां पर रह सकते हैं, वो सब मिला के यहां बहुत ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो यहां मणिपुर में कुछ ऐसी जो है संवैधानिक स्थिति है कि यहां नागा और कुकी को कुछ विशेष अधिकार मिला हुआ है, जैसे अनुच्छेद 371 सी के तहत इनको अधिकार मिला हुआ है कि जो पर्वतीय क्षेत्र है वहां पर इनको विशेष जो है वो दर्जा मिलेगा, राज्यपाल इनके लिए कुछ विशेष व्यवस्था करेंगे। हॉलैंड एक्ट है उसके अनुसार यह व्यवस्था किया गया है कि नागा और कुकी का जो क्षेत्र है पहाड़ी क्षेत्र, वहां दूसरा कोई जमीन नहीं खरीद सकता है। अर्थात नागा और कुकी मैदानी क्षेत्र में जमीन खरीद सकते हैं, लेकिन जो ये जो मैतेई हैं ये लोग पर्वतीय क्षेत्र में जमीन नहीं खरीद सकते। ये तनाव चल रहा है। ये नागा और कुकी जो जनजातीय विशेषाधिकार है उसके आधार पर सरकारी नौकरियों में इनको आरक्षण भी मिलता है और इनको जो है जनजातीय होने के कारण इनकम टैक्स इनका जो है वो फ्री है। तो ये सब बहुत सारे जो विशेषाधिकार हैं, विशेष करके ये मैतेई समुदाय को पर्वतीय क्षेत्र में बसने का कोई अधिकार नहीं है, इसलिए मैतेई समुदाय के अंदर असंतोष है। बात समझ गए।
ये समस्या शुरू होती है 14 अप्रैल को, जब ये 14 अप्रैल को मणिपुर हाई कोर्ट ने ये एक फैसला दिया कि राज्य सरकार मैतेई समुदाय के द्वारा जारी जो है एक एक रिट याचिका में उसने फैसला दिया कि राज्य सरकार इनके जनजातीय दर्जे के लिए केंद्र से सिफारिश करे या केंद्र को प्रतिवेदन भेजे, क्योंकि जनजातीय दर्जा तभी दिया जा सकता है जब राज्य केंद्र को प्रतिवेदन भेजे और उसकी जांच हो और उनके सारे मापदंड पूरे किए जाए, तो केंद्र के तरफ से उन्हें जनजातीय दर्जा दिया जाता है। यह 14 अप्रैल की बात है जब उच्च न्यायालय ने यह जो है फैसला सुनाया। 3 मई को है ना समस्या शुरू होती है। 3 मई को जनजातीय लोग एक रैली का आयोजन करते हैं, एक सम्मेलन बुलाते हैं और इस सम्मेलन में वो इनके जनजातीय अधिकारों का विरोध किया जाता है और इसी के बाद हिंसा भड़क जाती है और 3 मई से वो मणिपुर एकदम हिंसा का जो है वो केंद्र बन जाता है और इस प्रकार जो है वो मणिपुर जलने लगता है, धू धू कर जलने लगता है और उस आग में मानवता जलती है, उस आग में महिलाओं के सम्मान जलते हैं, उस आग में गरीबों के जो है गरीबों के पूरी तरह से उनके कमाई जलते हैं, उस आग में लोगों की आपसी भाईचारा जलती है। इस तरह से जो है वो मणिपुर की समस्या आगे बढ़ती है। आज तक ये हिंसा ये जो है बढ़ती चली आ रही है। तो मणिपुर की समस्या का कारण क्या है जरा देखिएगा। मणिपुर की समस्या का राजनीतिक कारण है कि मणिपुर के राजनीतिक जो है उस पर राजनीति पर मैतेई समुदाय का वर्चस्व है और प्रशासन में इन्हीं लोगों का वर्चस्व है। मणिपुर का सामाजिक कारण यह है कि मणिपुर में ये जो लोग हैं ये जनजातीय लोग नागा और कुकी और ये जो मैतेई लोग हैं ये हिंदू हैं, है ना, और ये लोग जनजातीय नहीं हैं, तो आपस में जनजातीय और गैर जनजातीय वाला समस्या है। मैतेई आगे हैं समाज में, ये आर्थिक दृष्टि से, राजनीतिक दृष्टि से, शैक्षिक दृष्टि से हर तरह से आगे हैं, जबकि जनजातीय लोग अभी पीछे हैं, है ना। आर्थिक कारण यह है कि हर क्षेत्र में मैतेई जो है आर्थिक दृष्टि से आगे हैं, उनका जो जनजातीय लोग हैं वो आर्थिक दृष्टि से पिछड़े हैं, ये भी असंतोष का कारण है। धार्मिक कारण यह है कि जनजा जो जनजातीय लोग हैं वो ईसाई धर्म मानने वाले हैं, जबकि मैतेई समुदाय बहुसंख्यक हिंदू धर्म मानता है। अतः ईसाई धर्म और हिंदू धर्म में जो है विभेद है। वो चर्च में पूजा करते हैं, ये जो है मंदिर में, अतः दोनों में तनाव है। अन्य कारण है म्यांमार से कुकी, चूंकि कुकी मूलतः म्यांमार के हैं, म्यांमार से बहुत सारे जो है विदेशी प्रवास, प्रवासी आते रहते हैं और जनांकिकीय व्यवस्था को गड़बड़ाते रहते हैं। तात्कालिक कारण हाई कोर्ट का वो फैसला है और इसके विरोध में जनजातीय छात्र संघ का वो रैली है, जिस तात्कालिक कारण के कारण हिंसा भड़क उठी। अब इसका देखिए परिणाम क्या हुआ। राजनीतिक परिणाम इसका यह हुआ कि पूरी तरह से मणिपुर जो है वो प्रशासनिक दृष्टि से ठप हो गया है। मणिपुर में जो है वो पूरा प्रशासन, पूरी व्यवस्था, पूरी राजनीतिक व्यवस्था छिन्न भिन्न हो चुकी है। सामाजिक परिणाम यह हुआ कि आपस में जो है इनका जो सामाजिक ताना बाना भाईचारा था वो पूरी तरह से ध्वस्त हो चुका है और आपस में एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए हैं। आर्थिक परिणाम जो है, आर्थिक परिणाम यह हुआ कि मणिपुर की पूरी अर्थव्यवस्था चौपट हो गई है। और इस प्रकार जो है धार्मिक परिणाम यह हुआ कि दोनों एक दूसरे के धार्मिक स्थिति को, धार्मिक जो है वो स्थानों को, स्थलों को जला रहे हैं। भारत के संदर्भ में इसका परिणाम, भारत, नया भारत, उभरता भारत, इसकी बेइज्जती हो रही है और पूरी दुनिया में भारत का जो है, अब इसका निदान क्या हो सकता है? मैतेई समुदाय को अनुसूचित जाति जनजाति का अगर उसके पास योग्यता है तो उसे प्रदान किया जाए, तब समाधान हो सकता है। नागा और कुकी जनजातियों में आपस में विश्वास की भावना मैतेई के साथ बनाया जाए, म्यांमार से प्रवासियों के घुसपैठ को रोका जाए, ड्रग्स और नशीले पदार्थों की खेती को नष्ट किया जाए और सभी समुदायों में आपसी भाईचारा बनाया जाए, तब वहां समस्या का समाधान हो सकता है। मुझे उम्मीद है बड़ी बड़ी समस्याएं सुधरी और मुझे उम्मीद है कि इस समस्या का भी समाधान होगा। मणिपुर अपने पुराने गौरव पर आएगा और भारत जो है वो इस समस्या पर विजय प्राप्त कर लेगा। धन्यवाद।